TopperSlane के प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। तो आज की चर्चा का विषय है bucharest nine. चलिए जानते हैं चर्चा में क्यों। हाल ही में bucharest nine, bucharest nine ने उत्तर अटलांटिक संधि संगठन नेटो के पूर्व की ओर विस्तार को लेकर रूसी दावे को खारिज कर दिया। bucharest nine क्या है? यह पूर्वी यूरोप में स्थित नौ नाटो देशों का एक समूह है, जो शीत युद्ध की समाप्ति के बाद अमेरिका के नेतृत्व वाले सैन्य गठबंधन का हिस्सा बन गए। bucharest nine को संक्षिप्त में बी नाइन भी कहा जाता है। bucharest nine या bucharest format की स्थापना 4 नवंबर 2015 को हुई थी। इसका यह नाम रोमानिया की राजधानी bucharest के नाम पर रखा गया है। बी नाइन को नाटो गठबंधन में पूर्वी पक्ष की आवाज, voice of the eastern flank के रूप में भी जाना जाता है। बी नाइन की संरचना स्लोवाकिया, तीन बाल्टिक गणराज्य, एस्टोनिया, लातविया और लिथुआनिया। ये सभी नौ देश पूर्व सोवियत संघ से जुड़े हुए थे, लेकिन बाद में ये लोकतंत्र बन गए। बी नाइन नाटो के सदस्य राज्यों के बीच संवाद और परामर्श को मजबूत करने के लिए एक मंच के रूप में काम करता है। बी नाइन के सभी सदस्य यूरोपीय संघ, ईयू और नाटो का हिस्सा है। थ्री सीज इनिशिएटिव के बारे में। Three seas initiative three S I Europe में सीमा पार ऊर्जा, परिवहन और डिजिटल बुनियादी ढांचे का विस्तार करने एवं एड्रियाटिक सागर, बाल्टिक सागर और काला सागर के बीच के क्षेत्र में आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए एक क्षेत्रीय प्रयास है। थ्री सी की शुरुआत 2015 में पोलैंड और क्रोएशिया द्वारा की गई थी। इसे Baltic, Adriatic, Black Sea BABS पहल के रूप में भी जाना जाता है। यह यूरोपियन यूनियन के 12 सदस्य राज्यों का एक महत्वाकांक्षी मंच है। ये 12 सदस्य हैं Bulgaria, Estonia, Croatia, Latvia, Lithuania, Austria, Poland, Romania, Slovakia, Slovenia, check गणराज्य और हंगरी। आज का प्रश्न, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। bucharest nine, बी नाइन को थ्री सीज इनिशिएटिव भी कहा जाता है। बी नाइन के सभी सदस्य यूरोपीय संघ, ईयू और नेटो का हिस्सा हैं। उपर्युक्त में से कौन सा से कथन सही है? केवल वन, केवल टू, वन और टू दोनों, न तो वन और नहीं टू। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।